हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर प्रिया आप सभी का मेरे चैनल Dr. Mumma में स्वागत करती हूँ। सभी फैमिलीज़ में न्यू बेबी के आते ही एक कॉमन सजेशन आने लगता है। क्या है वो सजेशन? सब बोलते हैं बच्चे को ghutti दे दो। उन्हें लगता है बच्चा ज़्यादा रो रहा है, सो नहीं रहा है, ghutti दे दो। बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ानी है तो ghutti देना है, बच्चे का पेट दर्द ना हो इसके लिए ghutti देना है। तो आज इसी ghutti के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगी। तो पहला सवाल आता है, आखिर क्या है ये ghutti? Ghutti एक जड़ी बूटियों का मिक्सचर या पेस्ट फॉर्म में जो बच्चे को दिया जाता है वो उसे हम ghutti बोलते हैं। अलग अलग रीजन्स में इसके डिफरेंट नेम्स हैं। ये घर में भी प्रिपेयर होता है, मार्केट में भी पैक्ड फॉर्म में अवेलेबल है। घर में क्या करते हैं, एक पत्थर में जड़ी बूटियाँ डिफरेंट तरीके की, जैसे बादाम, jayfal और काली पीपर होती है, बारहसिंगा, हिरन की जो सींग होती है उसमें बोलते हैं कैल्शियम मिलता है इसलिए बच्चे को दे रहे हैं, अजवाइन और कई सारे इसके वेरिएशंस हैं। अलग अलग रीजन्स में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ दी जाती है। अल्टीमेटली सबको थोड़ा थोड़ा घिस के उसका जो पेस्ट फॉर्म में निकलता है उसको आइदर ब्रेस्ट मिल्क में, हनी में, जैसा भी उनका कस्टम में है वो बच्चे को देते हैं उस पेस्ट फॉर्म को, उसी को वो ghutti बोलते हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो क्या इस ghutti को बच्चे को देना चाहिए, क्या इससे बच्चे को कुछ फ़ायदा मिलेगा? तो इसका सीधा सा आंसर है नो। नो मीन्स नो, देना ही नहीं है बच्चे को किसी भी फॉर्म में, ना घर में बना के ना मार्केट से खरीद के लाके। ऐसा मैं क्यों बोल रही हूँ? ghutti देना एक परंपरा सी बन गई है जो ज़माने से चली आ रही है, चली आ रही है। लोग ये जानने की कोशिश ही नहीं कर रहे हैं कि इसको क्यों नहीं देना है या दे रहे हैं तो क्यों दे रहे हैं। बट अब जब रिसर्चेज अवेलेबल हैं, WHO की गाइडलाइंस बहुत क्लियर कट है, IAP Indian Academy of Paediatrician ने मना किया है कि नहीं देना है, फिर भी हम इस कस्टम को आंख बंद करके क्यों मान रहे हैं? ये परंपरा जो चली आ रही है ये कुछ बिलीफ्स पे बेस्ड है। क्या है ये बिलीफ्स? लोगों को लगता है कि ये ghutti देने से बच्चे का पेट दर्द नहीं होगा, बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ेगी, और लोगों को लगता है अगर ये बादाम घिस के हम ghutti में देंगे बच्चे का दिमाग तेज हो जाएगा, जबकि ऐसा कुछ नहीं, ये सारे सिर्फ मिथ्स हैं। ये मिथ्स कैसे हैं ये मैं आपको एक एक करके बताती हूँ। पहला मिथ है इम्यूनिटी। ghutti से इम्यूनिटी नहीं बढ़ती। WHO की गाइडलाइंस क्लियर कट है कि बच्चे को सिक्स मंथ्स तक only and only breast milk देना है। ब्रेस्ट मिल्क एक कंप्लीट फूड माना गया है जिसमें कि सारी की सारी एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट होती है जो बच्चे को उस एज में रिक्वायर्ड होती है। तो अलग से पानी भी नहीं देना है तो ghutti तो बहुत दूर की बात है। दूसरी चीज़, लोगों को लगता है बारहसिंगा देने से कैल्शियम मिलेगा बच्चे को, जबकि गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग बच्चे पैदा होने के बाद छः महीने तक मदर को कैल्शियम सप्लीमेंटेशन दिया जाता है, जिससे कि मदर में जो कैल्शियम है वो ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू बच्चे को पहुंच रहा है। तो अलग से बच्चे को कैल्शियम की ज़रूरत नहीं है, ब्रेस्ट मिल्क से मिल रहा है।
तीसरा मिथ है पेट दर्द। तो जो आप ghutti दे रहे हो उससे पेट दर्द ठीक नहीं हो रहा है, बल्कि बच्चे को नींद आ जा रही है। इस ghutti में जो jayfal है वो एक सेडेटिव का काम कर रहा है। जब बड़ों को नींद नहीं आती है तो एक सलाह दी जाती है कि रात में सोते वक्त थोड़ा सा एक चुटकी भर jayfal का पाउडर या थोड़ा सा jayfal घिस के एक गिलास दूध में पी के सो जाएं, अच्छी नींद आएगी। तो आप सोच सकते हैं जो सिक्सटी सेवेंटी के जी का व्यक्ति है वो थोड़ा सा jayfal ले रहा है, उसको नींद आ जाएगी। तो एक जो छोटा सा बच्चा है तीन चार किलो का, उसको कितनी नींद आएगी? तो बच्चा इस वजह से सो रहा है और लोगों को लगता है देखो उसको अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई पेट दर्द नहीं है, कोई गैस नहीं है और वो सो रहा है। और एक बहुत बड़ा मिथ है, लोगों को लगता है इस ghutti में kaju बादाम मिला के देंगे तो बच्चे का दिमाग तेज़ हो जाएगा, बच्चा स्ट्रॉन्ग बनेगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने ऑलरेडी ड्राई फ्रूट के वीडियो में डिटेल में बताया कि एक साल के पहले तक बच्चों को इन सब चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं है। अभी मैंने आपको बताया ब्रेस्ट मिल्क कंप्लीट फूड है, उससे बच्चे को सब कुछ मिल रहा है, अलग से दिमाग तेज करने के लिए बादाम की ज़रूरत नहीं है उनको अभी। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा, जब खाना शुरू करेगा, कॉम्प्लीमेंट्री फीड शुरू होगी, तो ऑटोमेटिकली उसकी डाइट में ये सब चीज़ें इंक्लूड हो जाएंगी, तो ghutti ना दे अभी। तो फ़ायदे तो कुछ दिखे नहीं इस ghutti के जो भी हमने अभी देखा, बल्कि नुकसान बहुत हैं इसके। नुकसान कैसे? सबसे पहला नुकसान तो ये बहुत ही अनहाइजीनिक प्रिपरेशन है। कैसे बनाते हैं घर में? एक पत्थर रखते हैं, उसमें जितनी सारी जड़ी बूटियाँ हैं उसको घिसते हैं, एक डब्बे में उसको स्टोर करके रखते हैं नेक्स्ट डे के लिए। जैसे एक एक बादाम है उसको वो आठ दस दिन तक चला रहे होते हैं, थोड़ा सा घिसते हैं वापस से रख देते हैं। लेकिन इससे होता क्या है, जब आप डब्बे में वापस से रख दिए तो वापस जो ह्यूमिडिटी है, मॉइस्चर है, जिसकी वजह से माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसमें ग्रो हो रहे हैं, जो नेक्स्ट डे हो सकता है उसके थ्रू पेट में जा रहे होंगे। तो ये बल्कि डिसएडवांटेज हो गया एडवांटेज के ऊपर, जिस जैसे दे रहे थे वो तो हुआ नहीं। दूसरा नुकसान क्या है, बच्चे का डाइजेस्टिव सिस्टम इतना मैच्योर नहीं है कि इतनी स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग चीज़ें जैसे jayfal, पीपर, ये उसको डाइजेस्ट कर पाए। कितना तीखा होता है काली मिर्च, पीपर, आप खुद थोड़ा सा चख के देखिए, वो इतना छोटा सा बच्चा है उसको कितना तीखा लग रहा होगा। तीसरी है मार्केट का अवेलेबल जो ghutti है वो भी नहीं देना, उसमें शहद या शुगर की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है तो बच्चे को नुकसान करेगी। और अगर शहद भी है तो शहद बच्चे को बिल्कुल नहीं देना है एक साल के पहले। इन्फेंट बॉटुलिज्म के रेट बहुत ज़्यादा हैं, आप कहीं भी गूगल में सर्च करिए, इन्फेंट बॉटुलिज्म हनी की वजह से होता है, इसलिए डब्ल्यू एच ओ ने मना किया है एक साल के पहले बच्चे को हनी नहीं देना है। आप एक बात सोचिए, अगर इसके इतने फ़ायदे होते तो जैसे बाकी चीज़ें जैसे विटामिन डी, आयरन, ये सब बच्चों को डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, जैसे आप पहली विज़िट में जाते हैं तो अगर इतने फ़ायदेमंद होते तो डॉक्टर ghutti भी प्रिस्क्राइब करते।
लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, इसके जस्ट अपोजिट डॉक्टर मना करते हैं कि इसको नहीं देना है, तो आप उनकी बात सुनें और उसको फॉलो करें। मैं ऐसा ये नहीं बोल रही हूँ कि जो परंपरा चली आ रही है या आपके बड़े बुज़ुर्ग बोल रहे हैं वो गलत बोल रहे हैं। देखिए, उनके ज़माने में जो उन्होंने किया वो उस समय के हिसाब से सही किया। उस समय डॉक्टर्स इतने अवेलेबल नहीं थे, मेडिकल फैसिलिटी उतनी अवेलेबल नहीं थी, तो उन्हें जो सही लगा उस समय के हिसाब से उन्होंने किया। लेकिन बट अभी आपके पास रिसोर्सेज हैं, डॉक्टर्स हैं, मेडिकल फैसिलिटी है, अगर पास में डॉक्टर नहीं है तो ऑनलाइन कंसल्टेशन है, सारी चीज़ें अवेलेबल है, तो आप उसको यूज़ करिए। देखिए, समय के साथ बदलाव बहुत ज़रूरी है। पहले देते थे, अभी भी दें, ऐसा नहीं है। पहले देते थे, पहले की कंडीशन अलग थी, अभी की कंडीशन अलग थी। आपने अभी अभी न्यूज़ में एक चीज़ देखी होगी कि गर्ल्स की मैरिज की एज बढ़ा दी गई है, 18 से 21 कर दी गई है। तो ऐसा नहीं है पहले 18 गलत थी या अभी 21 है वो गलत है। समय के हिसाब से चीज़ें बदल रही हैं, जैसी जैसी स्टडी आ रही है, जो सर्कमस्टेंसेस है उसके अकॉर्डिंग जो सही लग रहा है वो किया जा रहा है। मैं अपने हर वीडियो में एक चीज़ बार बार बोलती हूँ कि बच्चा एक्सपेरिमेंट की चीज़ नहीं है। आप बिना सोचे समझे उसको कुछ मत दीजिए, अपने पीडियाट्रिशियन से सलाह लेके फिर कोई भी चीज़ दीजिए उसको। अगर आपको ghutti के लिए भी डाउट है तो डॉक्टर से पूछिए, उसके बाद उनकी सलाह के अकॉर्डिंग ही काम करिए। टीवी में आपने कई बार ऐड देखा होगा, गवर्नमेंट बार बार ये ऐड के जरिए बताना चाह रही है लोगों को कि छः महीने के पहले कुछ भी नहीं देना है, ना पानी, ना शहद, ना ghutti, कुछ भी, ghutti, gripe water कुछ भी नहीं देना है। तो आप डॉक्टर से सलाह लीजिए, उसके बाद ही कुछ दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप चाहते हैं आपके कोई और क्वेरीज रहते हैं किसी और टॉपिक से रिलेटेड, तो आप कमेंट कीजिए, हम उसमें वीडियो बनाने की ज़रूर कोशिश करेंगे। अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। Thank you.